नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप सब। स्वागत है आपका सिविल स्टेप के यूट्यूब चैनल पे। दोस्तों ये है UPSC स्थापना सीरीज की नई वीडियो, जहां पर हम इंडियन Polity का एक बहुत ही important topic types of Parliamentary Bills अच्छे से कवर करने वाले हैं। दोस्तों मैं आपको बता दूं कि सिविल स्टेप आप लोगों के लिए ऑलरेडी बहुत एक्साइटिंग सीरीज यूट्यूब पे लॉन्च कर चुका है, जहां पर मॉर्निंग में 10 बजे हमारी सबसे पहले स्थापना सीरीज का लेक्चर आता है और स्थापना सीरीज के लेक्चर में हम आपको इंपॉर्टेंट GS कंसेप्ट्स को अच्छे से कवर करवाते हैं ताकि आपकी फाउंडेशन अच्छे से बिल्ड हो सके, ठीक है, UPSC की तैयारी की। उसके बाद दिन में 2 बजे आता है हमारा जिज्ञासा सीरीज का लेक्चर और इस जिज्ञासा सीरीज के लेक्चर में हम आपको डेली Current Affairs कवर करवाते हैं। शाम को 7 बजे आप एक्सेस कर सकते हैं प्रयास सीरीज का लेक्चर और इस प्रयास सीरीज के लेक्चर में वो टॉपिक जो हमने स्थापना में आपको कवर, कवर करवाया होता है उसके ऊपर कुछ important MCQs and mains answer writing की हम प्रैक्टिस करते हैं। और रात को 9 बजे हमारा फटाफट रिवीजन सीरीज का लेक्चर आता है। यहाँ पर दिन में करवाए गए स्थापना के टॉपिक को हम फटाफट तरीके से आप लोगों को रिवाइज करवाते हैं। दोस्तों यहाँ पर आपको day wise subject wise schedule भी प्रोवाइड किया गया है। मंडे को ज्योग्राफी, ट्यूसडे को एनवायरनमेंट, वेडनेसडे को इकोनॉमी, थर्सडे को हिस्ट्री, फ्राइडे को Polity एंड सैटरडे को साइंस एंड टेक्नोलॉजी के टॉपिक्स हम लोग आप लोगों को कवर करवाते हैं। ठीक है दोस्तों, मैं आपको बता दूं कि सिविल स्टेप लोग सिविल स्टेप ने आप लोगों के लिए ऑलरेडी बहुत एक्साइटिंग UPSC Prelims 2020 crash course launch कर रखे हैं, जहां पर आपको दो components static GS and current affairs के बारे में काफ़ी ज़्यादा चीज़ें प्रोवाइड की जा रही हैं। यहाँ पर आपको चैप्टर वाइज वीडियो सभी GS सब्जेक्ट्स की, chapter wise downloadable handouts, chapter wise test for all GS subject, previous year questions coverage जो कि 1995 से लेके 2019 तक एक्सटेंड कर रही है, 28 टेस्ट। और सबसे खास बात ये कि ये टेस्ट आपके कवर कर रहे हैं wide period of May 2019 to September 2020, क्योंकि आपका अक्टूबर में एग्जाम होने वाला है। यहाँ पर दोस्तों आपको 5 फुल लेंथ टेस्ट और वो सब्जेक्ट जिनके लिए हमें स्पेशल सोर्स नहीं पता होता है, सिंगल सोर्स नहीं पता होता है, उन पर हमारा खास ध्यान है। Special coverage of ancient India, medieval India, art and culture, science and technology and environment. दोस्तों ये एक्चुअल प्रोग्राम 9000 का था, लेकिन अब आपको सिविल स्टेप ये 50% के डिस्काउंट में ऑफर कर रहा है, तो 4499 only में आप इस कंपोनेंट का हिस्सा बन सकते हैं। अगर आप लोगों को सिर्फ स्टैटिक GS का कंपोनेंट चाहिए तो भी आप एक्सेस कर सकते हैं 50% के डिस्काउंट पे, और ये कंपोनेंट आपको 2499 का मिलेगा। ठीक है दोस्तों, और आपको एक बात और शेयर करना चाहूँगा कि सिविल स्टेप ने 2021 के लिए फाउंडेशन कोर्स अपना लॉन्च कर दिया है, तो जो लोग 2021 को अपना टारगेट बना के चल रहे हैं उनके लिए फाउंडेशन कोर्स बहुत ही मददगार साबित होने वाला है। आप इस फाउंडेशन कोर्स का हिस्सा बनिए। यहाँ पर आपको कंप्रेहेंसिव वे से तैयारी की जाएगी ऑफ Prelims एंड मेंस, दोनों कोर्सेज की कंप्रेहेंसिव तैयारी करवाई जाएगी। यहाँ पर आपका GS, CSAT, current affairs and test series सारे कंपोनेंट्स हम कवर कर रहे हैं। और दोस्तों ये बहुत ही नॉमिनल रेट ऑफ 50,000 में आपको प्रोवाइड किया जा रहा है। तो अगर आप लोगों ने ज्वाइन कर लिया है तो वेल एंड गुड, क्योंकि काफ़ी लोग ऑलरेडी इसमें इनरोल कर चुके हैं। और अगर आपने ज्वाइन नहीं किया है तो आप इसको ज्वाइन करिए और अपने फ्रेंड्स को भी बताइए हमारे इस प्रोग्राम के बारे में। ठीक है दोस्तों, तो शुरुआत करते हैं आज का टॉपिक। हमारा टॉपिक है टाइप्स ऑफ Parliamentary Bills. तो दोस्तों सबसे पहले क्या होता है कि बिल क्या होता है। ठीक है, जब भी आपको एक प्रपोजल लेके आना होता है जिस पे आप कानून बनाना चाहते हैं, तो बिल को हम बोलते हैं अ प्रपोजल फॉर लेजिस्लेशन। मतलब क्या कि एक रफ कॉपी होती है, एक ड्राफ्ट कॉपी होती है, जिसको आप जब अप्रूव कर देंगे मॉडिफाई करके, तो आपका एक पर्टिकुलर एक्ट बनेगा। और एक्ट क्या होता है? आपका एक एक्ट आपका लॉ का पार्ट होता है, स्टेट के लॉस का पार्ट होता है। तो बिल आपका एक प्रपोजल ऑफ लेजिस्लेशन है जो कि इंट्रोड्यूस किया जाता है इन दी लेजिस्लेचर, और इस पर जब डिस्कशन होती है, इस पर जब वोटिंग होती है, तो उसके बाद ये एक्ट बनता है। तो फ्रेंड्स, जितने भी आपके इंडिया में बिल्स होते हैं वो बेसिकली फोर कैटेगरी में हम क्लासीफाई कर सकते हैं। तो ओरिजिनली तो थ्री कैटेगरी थी, लेकिन एक कैटेगरी को हम अलग से पढ़ते हैं। तो ओरिजिनली जो कैटेगरीज हैं वो है ordinary bill, constitution amendment bill and finance bill. लेकिन फाइनेंस बिल के अंडर आपका एक मनी बिल जो कैटेगरी है उसको हम सेपरेटली पढ़ते हैं, क्योंकि इसका जो प्रोसीजर होता है वो काफ़ी डिस्टिंक्ट होता है और काफ़ी यूनिक प्रोसीजर होता है। तो इन टोटल हमारे चार टाइप के बिल होते हैं, ordinary bills, financial bills, money bills and constitution amendment bill. Ordinary bill जो नॉर्मल प्रोसेस से डील करते हैं, normal day to day working से डील करते हैं। फाइनेंशियल बिल जैसे नाम में ही नजर आ रहा है कि ये फाइनेंसेस से डील करेंगे, रेवेन्यू से डील करेंगे, एक्सपेंडिचर से डील करेंगे, और all money bills are financial bill, ठीक है, but all financial bills are not money bills. तो आपको ध्यान रखना है कि मनी बिल्स आपका फाइनेंशियल बिल का पार्ट है, लेकिन सारे फाइनेंशियल बिल आपके मनी बिल नहीं होते। Article one one ten of the one one zero of the Indian constitution में स्पेसिफिकली मनी बिल को डिफाइन किया गया है। तो वही चीज़ें जो आपके आर्टिकल 110 में मेंशन्ड है, अगर उनसे रिलेटेड कोई बिल है तो हम उसको मनी बिल बोलते हैं। तो मनी बिल को हम सेपरेटली इसलिए पढ़ रहे हैं दोस्तों क्योंकि इसका जो प्रोसीजर है पार्लियामेंट में वो थोड़ा डिस्टिंक्ट होता है। उसके बाद आपका आता है कॉन्स्टिट्यूशन अमेंडमेंट बिल, जो कि कॉन्स्टिट्यूशन में जब कोई चेंजेस लाने होते हैं तो उससे डील करता है। तो दोस्तों इसके दो प्रोसीजर हैं कॉन्स्टिट्यूशन अमेंडमेंट बिल के। एक प्रोसीजर है जो सिर्फ एक ऑर्डिनरी बिल में फॉलो होता है वो वाला। तो अगर हमने कोई नॉर्मल चेंज करना है जो कि फाइन आपके कॉन्स्टिट्यूशन के कॉन्स्टिट्यूशन में मेजर चेंजेस नहीं लेके आने वाला है, तो वहाँ पर हम ऑर्डिनरी बिल का प्रोसीजर फॉलो करते हैं। लेकिन अगर आपने कोई मेजर चेंज लेके आना है कॉन्स्टिट्यूशन में, कोई इंपॉर्टेंट चेंज लेके आना है, तो आपको आर्टिकल 368 में प्रिस्क्राइब किया हुआ प्रोसीजर फॉलो करना पड़ेगा। तो एक प्रोसीजर है कॉन्स्टिट्यूशन अमेंडमेंट का as same of ordinary bill, और एक प्रोसीजर है सेपरेटली आर्टिकल 368 वाला, जो कि हम डिस्कस करेंगे। ठीक है दोस्तों, तो मैंने यहाँ पर आपको क्या बताया कि बिल आपका क्या होता है, एक प्रपोजल फॉर लेजिस्लेशन। चार टाइप के बिल होते हैं, ordinary bill, financial bill, money bill and constitution amendment bill. आपका मनी बिल एक तरह का फाइनेंस बिल है, लेकिन हम इसे अलग इसलिए पढ़ रहे हैं क्योंकि ये आपका डिस्टिंक्ट प्रोसीजर फॉलो करता है। सिमिलरली कौन इंट्रोड्यूस कर रहा है बिल को, उसके बेसिस पे हम बिल्स को दो तरीके से क्लासीफाई कर सकते हैं, एक पब्लिक बिल और एक प्राइवेट बिल। दोस्तों पब्लिक बिल का मतलब यह है कि उसको एक मिनिस्टर साहब के द्वारा इंट्रोड्यूस किया जा रहा है जो कि एक मेंबर ऑफ पार्लियामेंट है। तो जैसे मान लो अगर लोकसभा की बात करें तो अगर लोकसभा में कोई मिनिस्टर साहब जो कि लोकसभा के मेंबर हैं अगर बिल को इंट्रोड्यूस करेंगे तो उस बिल को मिनिस्टर पब्लिक बिल बोला जाएगा या गवर्नमेंट बिल बोला जाएगा। लेकिन मिनिस्टर साहब के अलावा अगर कोई भी और लोकसभा का मेंबर इंट्रोड्यूस करेगा बिल को, एक्सेप्ट मिनिस्टर जो कि रूलिंग पार्टी के हैं, उनके अलावा कोई भी और मेंबर ऑफ पार्लियामेंट जो कि लोकसभा की हम बात कर रहे हैं, मेंबर ऑफ लोकसभा अगर बिल इंट्रोड्यूस करता है तो उसको बोला जाएगा private bill. It is a non government bill.
समझ रहे हो, क्लियर है? प्राइवेट बिल इसका मतलब ये नहीं कि कोई प्राइवेट पर्सन जो कि बाहर का पर्सन कर रहा है। प्राइवेट बिल का मतलब ये है कि member of parliament other than the minister आपका बिल इंट्रोड्यूस कर रहा है, ठीक है। जो पब्लिक बिल होता है, क्योंकि गवर्नमेंट बिल है, गवर्नमेंट की मेजोरिटी होती है हाउसेस में, लोकसभा में, तो इसके ग्रेटर चांसेस ऑफ अप्रूवल होते हैं। प्राइवेट बिल में क्योंकि जो अगर मान लो मिनिस्टर अप्रूव नहीं कर रहे हैं, कोई नॉन मिनिस्टर या कोई नॉन नॉन रूलिंग पार्टी का मेंबर अगर इंट्रोड्यूस कर रहा है बिल को, तो उसके चांसेस ऑफ अप्रूवल काफ़ी कम हो जाते हैं। आपका जो गवर्नमेंट बिल है, पब्लिक बिल है, वो पॉलिसी रिफ्लेक्ट करता है ऑफ रूलिंग पार्टी, लेकिन जो आपका प्राइवेट बिल होता है ये जनरली अपोजिशन का स्टैंड आपका इंश्योर करता है। जो आपका पब्लिक बिल है इसको अगर आपने इंट्रोड्यूस करना है तो आपको सेवन डेज का नोटिस देना पड़ेगा, प्रायर नोटिस देना पड़ेगा। लेकिन अगर आपने प्राइवेट बिल इंट्रोड्यूस करना है तो आपको मिनिमम वन मंथ का प्रायर नोटिस देना पड़ेगा। ठीक है दोस्तों, क्लियर। अब आगे बढ़ते हैं, अब बात करते हैं लेजिस्लेटिव प्रोसीजर की। तो दोस्तों हर एक बिल, भले ही वो कॉन्स्टिट्यूशन अमेंडमेंट बिल हो, भले ही वो मनी बिल मनी बिल हो, भले ही वो ऑर्डिनरी बिल हो, भले ही वो फाइनेंशियल बिल हो, उनका एक नॉर्मल प्रोसीजर फॉलो होता है, सेम प्रोसीजर फॉलो होता है। तो उसमें पांच स्टेजेस हमें देखने को मिलती हैं। सबसे पहली स्टेजेस होती है इंट्रोडक्शन, फिर दूसरी डिस्कशन, तीसरी वोटिंग, चौथी bill in the second house and पांचवी प्रेसिडेंशियल एसेंट। क्योंकि प्रेसिडेंट साहब हमारे पार्लियामेंट के इंटीग्रल पार्ट हैं, Lok Sabha, Rajya Sabha and president constitute the parliament of India, तो उनकी एसेंट किसी भी बिल में बहुत जरूरी होती है। ठीक है दोस्तों, तो जो इंट्रोडक्शन, डिस्कशन एंड वोटिंग है ये आपके जिस हाउस में बिल इंट्रोड्यूस किया गया है वहां पे होती हैं। इनको फर्स्ट रीडिंग, सेकंड रीडिंग और थर्ड रीडिंग भी बोला जाता है। ठीक है दोस्तों, तो इंट्रोडक्शन में क्या होता है कि जैसे मान लो आपने बिल इंट्रोड्यूस करना है तो आपको लोकसभा के, अगर आपने, हम बात कर रहे हैं लोकसभा में बिल इंट्रोडक्शन की, ठीक है, एक एग्जाम्पल के तौर पर, तो अगर आप लोकसभा में बिल इंट्रोड्यूस कर रहे हो तो आपको स्पीकर साहब से परमिशन लेनी पड़ेगी लीव ऑफ द हाउस की, या आपको वो बिल आपका गैजेट में पब्लिक पब्लिक गैजेट में आपको पब्लिश करवाना पड़ेगा। अगर आपने ऐसा कर लिया है तो आप पार्लियामेंट में जनरल उसका ऑब्जेक्टिव बताओगे बिल का और उसकी हेडिंग बताओगे, तो ये आपकी इंट्रोडक्टरी स्टेज होगी कि आपने बिल इंट्रोड्यूस किया पार्लियामेंट में। ठीक है दोस्तों, अब कई बिल में फर्क ये आता है कि आप किस पर्टिकुलर हाउस में बिल इंट्रोड्यूस कर सकते हैं, या आपको प्रेसिडेंट साहब की प्रायर परमिशन चाहिए होती है कोई बिल इंट्रोड्यूस करने के लिए या नहीं चाहिए होती है। तो मैं आपको बता दूं यहाँ पर कि कुछ bill, for example money bill के लिए आपको प्रायर परमिशन ऑफ प्रेसिडेंट चाहिए होती है। सिमिलरली फाइनेंशियल बिल में आपके फर्दर दो टाइप होते हैं, तो जो आर्टिकल 117 क्लॉज 1 में जो फाइनेंशियल बिल है उसके लिए भी आपको प्रेसिडेंट साहब की परमिशन चाहिए होती है। लेकिन ordinary bill, constitution amendment bill and money financial bill under article 117 clause 3, इनके लिए आपको प्रेसिडेंट साहब की परमिशन नहीं चाहिए होती। आपका मनी बिल और आपका आर्टिकल 117 क्लॉज 1 वाला ये सिर्फ लोकसभा में इंट्रोड्यूस हो सकते हैं, उसके अलावा बाकी जितने भी बिल हैं ये आपके लोकसभा एज वेल एज राज्यसभा दोनों में इंट्रोड्यूस हो सकते हैं। ठीक है दोस्तों, तो फर्स्ट रीडिंग में आपको ये ध्यान रखना है।
अब बात करते हैं सेकंड रीडिंग। सेकंड रीडिंग को डिस्कशन की स्टेज बोला जाता है। दोस्तों यहाँ पे फर्दर तीन स्टेप होते हैं। पहला स्टेप होता है जनरल डिस्कशन। जब आपने बिल इंट्रोड्यूस किया तो उसके बाद एक डे निर्धारित किया था कि जिस डे पे आपकी बिल की प्रोसीडिंग्स चलेंगी। उस डे पे सबसे पहले आपके जनरल ऑब्जेक्टिव डिस्कस किए जाते हैं। जब आपके बिल के जनरल ऑब्जेक्टिव डिस्कस होते हैं किसी भी हाउस में, तो उसके बाद स्पीकर साहब उस पर तीन एक्शन ले सकते हैं। पहला एक्शन तो ये कि उस बिल को डायरेक्ट कंसिडरेशन के लिए भेज दें कि चलो अब इसको अगले स्टेज पे लेके जाते हैं, या वो बोल सकते हैं कि इसको पब्लिक में दे दो, पब्लिक का रिस्पॉन्स देखते हैं इस बिल पे। तीसरा वो बोल सकते हैं कि हम एक कमेटी बनाते हैं, ये कमेटी आपके उस पर्टिकुलर हाउस की भी हो सकती है और जॉइंट कमेटी भी हो सकती है, दोनों हाउस की भी हो सकती है, ठीक है, या ये बिल कमेटीज को भेज देते हैं। तो ऐसा कोई भी स्टेप वो ले सकते हैं, ठीक है दोस्तों। तो जनरली क्या लिया जाता है कि ज़्यादातर बिल पे आपका कमेटी को बिल को ट्रांसफर किया जाता है। पार्लियामेंट के मेंबर्स की कमेटीज होती हैं डिफरेंट, उन्हें पार्लियामेंट्री कमेटी बोलते हैं। ये आपकी सिलेक्ट कमेटी भी हो सकती है, एक सिंगल हाउस की कमेटी, या आपकी जॉइंट हाउस की जॉइंट कमेटी भी हो सकती है। फिर ये बिल को वन बाय वन हर एक क्लॉज बाय क्लॉज अच्छे से स्टडी करती हैं और उस पर ये अमेंड भी कर सकती हैं बिल के प्रोविजंस को, लेकिन जो बेसिक प्रिंसिपल है बिल का उसको चेंज नहीं कर सकती हैं। तो कमेटी स्टेज पे आपकी जो डिफरेंट कमेटीज़ हैं वो बिल को stage by stage, clause by clause study करती हैं, अच्छे से स्टडी करती हैं और उनमें जो सिंपल प्रोविजंस हैं उनको अमेंड भी कर सकती हैं, बट प्रिंसिपल्स को चेंज नहीं कर सकती हैं बिल के जो बेसिक प्रिंसिपल्स हैं, ठीक है। उसके बाद वो अपनी रिपोर्ट सबमिट करेंगी टू दी स्पीकर और उसके बाद दोबारा कंसिडरेशन हो सकती है। तो क्या मैंने समझाया कि एक तो डायरेक्ट कंसिडरेशन हो सकती है कि वो कमेटी को बिल ना भेजा जाए, उस पर डायरेक्ट हाउस डिस्कशन शुरू कर दे फर्दर। और दूसरा तरीका यह है कि कमेटी को भेजा जाए, कमेटी उसको अच्छे से स्टडी करे और अपनी रिपोर्ट सबमिट करे, उसके बाद हाउस में डिस्कशन हो। तो दोस्तों कंसिडरेशन स्टेज में क्या होता है, अब हाउस में आपका bill clause by clause discuss किया जाएगा और यहाँ पर डिफरेंट क्लॉजेस पे वोटिंग होगी, ठीक है। इसमें भी आपकी अमेंडमेंट की जा सकती है, डिफरेंट मेंबर्स अमेंडमेंट पेश कर सकते हैं और अगर वो अमेंडमेंट सबको एक्सेप्टेड है तो वो आपके बिल में चेंजेस लेके आएगी, ठीक है। जब ये सब स्टेप हो जाएंगे, डिस्कशन हो जाएगी अच्छे से, उसके बाद आपका जाता है बिल वोटिंग के लिए। दोस्तों वोटिंग में आपकी कोई अब अमेंडमेंट नहीं होगी, यहाँ पर किसी क्लॉज पे भी वोटिंग नहीं होगी, यहाँ पर बिल एज अ होल पर वोटिंग होगी कि पूरे हाउस को बिल एक्सेप्ट है या नहीं है। तो यहाँ पर अगर हाउस बिल एक्सेप्ट कर देता है तो यहाँ पर फर्स्ट हाउस में बिल पास माना जाएगा, ठीक है, bill is passed in the first house. और अब ये भेजा जाएगा सेकंड हाउस में। सेकंड हाउस में दोस्तों फिर दोबारा उस बिल पे बाकी पहली तीनों स्टेज होंगी जो कि पहले हाउस में होती हैं। तो यहाँ पर भी first reading, second reading and third reading होगी और वोटिंग होगी, ठीक है। वोटिंग के बाद अगर आपका बिल पास होगा तो वो आपका प्रेसिडेंशियल असेंट के लिए भेजा जाएगा, ठीक है। और अगर मान लो सेकंड हाउस हाउस को कुछ प्रॉब्लम है बिल में, उसको वो बिल एक्सेप्ट नहीं है, कुछ वो चेंजेस लेके आना चाहता है, डेडलॉक आ रहे हैं, तो डेडलॉक के केस में किसी किसी केस में आपका जॉइंट सिटिंग बनाई गई है और कुछ केस में जॉइंट सिटिंग नहीं है। For example constitutional amendment bill और मनी बिल, इन दोनों बिल के केसेस में आपकी जॉइंट सिटिंग नहीं है। आपके financial bills under article 117 clause 1 and 117 clause 3 and ordinary bill, इनके केस में आपकी जॉइंट सिटिंग का प्रोविजन है कि डेडलॉक अगर जो दो हाउसेस के बीच में आ चुका है, उनके बीच में सहमति नहीं बन पा रही, तो उसको बनाने के लिए joint sitting of the both house हो सकती है। ठीक है दोस्तों, उसके बाद अब बात करते हैं ऑर्डिनरी बिल के प्रोसीजर की। तो जब ऑर्डिनरी बिल में तीन रीडिंग्स के बाद बिल दूसरे हाउस में जाता है, when a bill is transmitted to the other house, वहां पर भी वो सेम फर्स्ट थ्री रीडिंग्स में पास कर, पास होगा, वोटिंग है ना, इंट्रोडक्शन एंड डिस्कशन। उसके बाद उस हाउस के पास चार अल्टरनेटिव हैं सेकंड हाउस के पास। तो जैसे हमारा लोकसभा से बिल पास होकर आया और राज्यसभा में वह पेश हुआ, तो राज्यसभा में वो इंट्रोडक्टरी स्टेज, डिस्कशन स्टेज और वोटिंग स्टेज से पास ऑन हो गया। अब राज्यसभा के पास चार ऑप्शन है कि वो उस बिल को पास कर दे इन द सेम फॉर्म जैसा कि लोकसभा ने भेजा था, that is without amendments. Second alternative है उसके पास कि वो बिल को पास करे विद अमेंडमेंट और उसको लोकसभा को वापस भेज दे फॉर रिकंसिडरेशन, ठीक है। या राज्यसभा इस बिल को पूरी तरीके से नकार दे कि ये बिल उसे एक्सेप्ट नहीं है, या उस बिल पे कोई एक्शन ना ले और उसको पेंडिंग रखे, कीप पेंडिंग, ठीक है। तो ये चार ऑप्शन राज्यसभा के पास हैं। सेम केस अगर आपका राज्यसभा से बिल लोकसभा में आ रहा है तो लोकसभा के पास भी यही चार ऑप्शन होंगे कि it may pass the bill as sent by the first house, it may pass the bill with amendment और उसको रिटर्न कर दे, it may reject the bill और it may keep the bill pending, ठीक है। अब दोस्तों किस केस में बिल पास माना जाएगा? बिल उन दो केस में पास माना जाएगा बाय द सेकंड हाउस, जब आपका जो पहला सेकंड हाउस है उसने बिल को पास कर दिया इन द सेम फॉर्म जैसा कि फर्स्ट हाउस ने भेजा था विदाउट अमेंडमेंट, या जो उसने अमेंडमेंट करके भेजी रिटर्न रिकंसिडरेशन के लिए वो फर्स्ट हाउस ने एक्सेप्ट कर ली, तो इस केस में आपका बिल पास माना जाएगा, ठीक है दोस्तों। और किस केस में डेडलॉक आएगा? जब आपका सेकंड हाउस बिल को रिजेक्ट कर दे, या वो बिल पे कोई एक्शन ना ले, या फर्स्ट हाउस जो अमेंडमेंट सेकंड हाउस ने भेजी उनको रिजेक्ट कर दे। तो यहां पर अब आपकी जॉइंट सीटिंग होगी ऑर्डिनरी बिल के केस में। जॉइंट सीटिंग में दोनों हाउस के मेंबर्स भेजेंगे और बैठेंगे और वो डिस्कशन के बाद वोटिंग करेंगे। तो ऑर्डिनरी बिल के केस पे आपकी जॉइंट सीटिंग होती है। अब बात करते हैं दोस्तों फाइनेंशियल बिल की। फाइनेंशियल बिल्स वो बिल्स होते हैं जो कि फिस्कल मैटर से डील करते हैं, यानी कि रेवेन्यू या एक्सपेंडिचर। फाइनेंशियल बिल की दो क्लासिफिकेशन होते हैं, एक होता है फाइनेंशियल बिल अंडर आर्टिकल 117 और फाइनेंशियल बिल अंडर आर्टिकल 110। जो फाइनेंशियल बिल अंडर आर्टिकल 110 है उसको स्पेसिफिकली बोला जाता है मनी बिल, ठीक है, because it deals with financial matter like taxation and public expenditure. Similarly जो आर्टिकल 117 के अंडर फाइनेंशियल बिल्स हैं उनको फर्दर क्लैरिफाई क्लासीफाई किया जाता है दो कैटेगरीज में, आर्टिकल 117 क्लॉज 1 एंड आर्टिकल 117 क्लॉज 3। तो मनी बिल का जो प्रोसीजर है वो डिफरेंट है, इसकी डेफिनेशन भी डिफरेंट है और ये काफी इंपॉर्टेंट है आप लोगों के लिए जाननी। तो article 110 of the Indian constitution deals with money bill, और मनी बिल आपका सिर्फ इन्हीं मैटर से डील करता है। अगर कोई बिल इन मैटर्स को कैरी कर रहा होगा, सिर्फ इन मैटर्स को कैरी कर रहा होगा, ध्यान से सुनिए, ओनली अगर इन मैटर्स को कैरी कर रहा होगा तो उसको मनी बिल बोला जाएगा। ये मैटर्स क्या हैं? इम्पोजिशन, एबॉलिशन, रेमिशन, ऑल्ट्रेशन और regulation of any tax, the regulation of borrowing on money, borrowing of money, जैसा कि हमारा देश बाहर से अगर बोरोइंग कर रहा है, इंटरनल बोरोइंग कर रहा है, एक्सटर्नल बोरोइंग कर रहा है, तो उसकी regulation, custody of the consolidated fund of India और the contingency fund of India, इनमें पेमेंट आनी और इनसे पेमेंट जानी, पेमेंट ऑफ मनी इनटू और दी विड्रॉल, इसकी custody, the appropriation of money out of the consolidated fund of India, कि money consolidated fund of India से कैसे जा रही है, किस तरह से अप्रोप्रिएशन हो रही है उसकी, declaration of any expenditure charged, ये नॉन वोटेबल एक्सपेंडिचर होता है जो कि चार्ज होता है कंसोलिडेटेड फंड ऑफ इंडिया पे, उसकी डिक्लेरेशन भी, the receipt of money on account of the consolidated fund of India और the public account of India and any matter incidental to any of the matters specified above. अगर कोई मैटर सिर्फ इन्हीं टॉपिक से डील कर रहा होगा तो वो मनी बिल का पार्ट बनेगा। ठीक है दोस्तों, तो आर्टिकल 110 मनी बिल से डील करता है और मनी बिल का एक सेपरेट प्रोसीजर है। अब money bill can be introduce only in the Lok Sabha, ये आपका राज्यसभा में इंट्रोड्यूस नहीं होगा, ये सिर्फ आपका लोकसभा में इंट्रोड्यूस होगा। और लोकसभा में भी कब इंट्रोड्यूस होगा? जब प्रेसिडेंट साहब की रिकमेंडेशन या परमिशन मिल चुकी होती है। ठीक है दोस्तों, और इसको सिर्फ एक मिनिस्टर इंट्रोड्यूस करेगा, इसको नॉन रूलिंग पार्टी का मेंबर या नॉन नॉर्मल नॉन मिनिस्टर आपका इंट्रोड्यूस नहीं कर सकता, इसलिए इसको पब्लिक बिल बोला जाता है, क्योंकि इसको सिर्फ मिनिस्टर इंट्रोड्यूस करते हैं और प्रेसिडेंट साहब की परमिशन लेने के बाद इंट्रोड्यूस करते हैं। अगर कोई भी क्वेश्चन अराइज होता है कि कोई बिल मनी बिल है या नहीं है, तो वहां पर स्पीकर ऑफ the Lok Sabha का डिसीजन फाइनल होगा। अगर इन्होंने बोल दिया कि बिल मनी बिल है तो वो है, अगर इन्होंने बोला कि नहीं है तो वो नहीं है। ठीक है, अब बात करते हैं वोटिंग की। तो जो आपका मनी बिल है उसको सिंपल मेजोरिटी से पास किया जाता है, जैसे आपका ऑर्डिनरी बिल पास किया जाता है, सेम मेजोरिटी आपकी मनी बिल में भी चाहिए होती है, कोई डिफरेंस नहीं है यहाँ पर। लेकिन जब भी आपका मनी बिल सेकंड हाउस में ट्रांसमिट किया जाएगा, सेकंड हाउस में भेजा जाएगा राज्यसभा में, तो वहां पर स्पीकर साहब एक सर्टिफिकेट लगाएंगे उस बिल के साथ कि ये बिल मनी बिल है। स्पीकर एंडोर्स करेंगे उस बिल को एज अ मनी बिल, समझ रहे हो। तो ऑर्डिनरी बिल में आपका बिल पास हो रहा है by simple majority, similarly money bill में भी आपका बिल पास होगा बाय सिंपल मेजोरिटी। लेकिन जब ये बिल सेकंड हाउस में जाएगा, मनी बिल के केस में सेकंड हाउस कौन सा होगा? राज्यसभा। तो यहाँ पर स्पीकर साहब सर्टिफिकेट लगाएंगे, एंडोर्स करेंगे कि ये बिल मनी बिल है। अब जब बिल मनी बिल आपका सेकंड हाउस राज्यसभा में जाएगा तो राज्यसभा के पास मनी बिल के रिगार्डिंग बहुत लिमिटेड पावर्स हैं। वो मनी बिल को रिजेक्ट नहीं कर सकते, उसको अमेंड नहीं कर सकते, कुछ सजेशन दे सकते हैं, रिकमेंडेशन दे सकते हैं, लेकिन वो भी लोकसभा की मर्जी है कि उसको माने या ना माने। तो money bill can not be rejected और amended by a Rajya Sabha. It must be, Rajya Sabha must return the bill within the 14 days. Rajya Sabha को ये बिल 14 दिनों के अंदर अंदर वापस भेजना होगा। अगर वो वापस नहीं भेजते तो ये बिल पास माना जाएगा by the by in the actual form as pass by the Lok Sabha. ठीक है, और अगर 14 दिन के अंदर उन्होंने भेज दिया विद और विदाउट रिकमेंडेशन, तो वो डिपेंड करता है लोकसभा पे कि वो उनकी रिकमेंडेशन माने या ना माने। ठीक है, तो मनी बिल के केस में आपको ये चीजें ध्यान रखनी है। अब बात करते हैं फाइनेंशियल बिल की। दोस्तों फाइनेंशियल बिल आपके आते हैं आर्टिकल 117 क्लॉज 1 में और आर्टिकल 117 क्लॉज 3 में। जो आर्टिकल 11, क्लॉज, 117 क्लॉज 1 में, वहां पर आपके सेम होते हैं बिल्कुल मनी बिल वाले मैटर्स भी, लेकिन इनके साथ साथ कुछ और मैटर्स भी हो सकते हैं। तो आर्टिकल 110 में जो मैटर्स मेंशन्ड है उनके साथ अगर कोई और मैटर भी आ रहा है, फिस्कल मैटर जो आ रहा है, तो उसकी वजह से इस बिल को चेंज माना जाता है, इस बिल को फाइनेंशियल बिल बोला जाता है। ठीक है दोस्तों, तो जो financial bill under article 117 clause 1 है उसका प्रोसीजर क्या है कि उनको सिर्फ और सिर्फ लोकसभा में इंट्रोड्यूस कर सकते हैं, उसको भी आप राज्यसभा में इंट्रोड्यूस नहीं कर सकते। और इनके इंट्रोडक्शन के लिए भी आपको prior permission of the president चाहिए होती है। ठीक है, क्लियर है। तो जिस तरह मनी बिल में दो दो कंडीशन थी इंट्रोडक्शन वाली, दोनों कंडीशन आपकी 117 क्लॉज 1 में भी आती हैं। ठीक है, इसके अलावा जो सारा प्रोसीजर है वो एक ऑर्डिनरी बिल वाला है। ऑर्डिनरी बिल मतलब क्या कि आपको सिंपल मेजोरिटी लेनी पड़ेगी, राज्यसभा के पास पूरी पावर है इसको अमेंड करने की, राज्यसभा इस पर कोई भी एक्शन ले सकता है। साथ ही साथ अगर आपका डेडलॉक आ रहा है तो जॉइंट सिटिंग हो सकती है आपकी financial bill under article 117 clause 1 में। दोस्तों मैं आपको बता दूं कि मनी बिल पे अगर डेडलॉक आता है तो जॉइंट सिटिंग नहीं होती है, वहां पर लोकसभा के पास ज्यादा पावर है, वो रिकमेंडेशन माने या ना माने राज्यसभा की उस पर डिपेंड करता है। ठीक है, तो मनी बिल के केस में जॉइंट सिटिंग नहीं होती, कॉन्स्टिट्यूशन अमेंडमेंट बिल के केस में भी जॉइंट सिटिंग नहीं होती। Ordinary bill, financial bill under article 117 clause 1 and 117 clause 3 दोनों के केस में आपकी जॉइंट सिटिंग होती है। अब हम बात करते हैं आर्टिकल 117 क्लॉज 3। 117 क्लॉज 3, 117 क्लॉज 3 में it involves expenditure from the consolidated fund of India but does not include any matters जो कि आर्टिकल 110 में था। उसके अलावा अगर कोई मैटर है तो वो आपका आर्टिकल 117 क्लॉज 3 में आता है। इसका जो प्रोसीजर है वो बिल्कुल सेम है जैसा एक ऑर्डिनरी बिल का होता है। मतलब क्या कि इसका जरूरी नहीं कि आप लोकसभा में भी इंट्रोड्यूस करो, आप इसको राज्यसभा में भी इंट्रोड्यूस कर सकते हो। इसमें आपको प्रेसिडेंट साहब की परमिशन नहीं लेनी पड़ती। लेकिन दोस्तों एक खास बात इस बिल की क्या है कि जब आप इस बिल पे डिस्कशन करोगे, डिटेल डिस्कशन कंसिडरेशन करोगे, तब आपको प्रेसिडेंट साहब की परमिशन लेनी पड़ेगी। ठीक है, इस बिल में सिर्फ आपको एक ही चीज याद रखनी है कि ड्यूरिंग द कंसिडरेशन, जब हाउस बिल को कंसिडर करेगा तब उसको प्रेसिडेंट साहब की परमिशन लेनी पड़ेगी। तो जब लोकसभा कंसिडर करेगा तब भी परमिशन लेनी है और जब राज्यसभा कंसिडर करेगा तब भी परमिशन लेनी है। ठीक है, अब बात करते हैं कॉन्स्टिट्यूशन अमेंडमेंट बिल की। तो कॉन्स्टिट्यूशन अमेंडमेंट बिल अगर आपका फ्लेक्सिबल चेंज लेके आने वाला है, कोई नॉर्मल चेंज लेके आने वाला है, तो वहां पर आप ऑर्डिनरी बिल का प्रोसीजर फॉलो करते हैं। लेकिन अगर कोई रिजिड बात है, कोई इंपॉर्टेंट चेंज लेके आने वाला है, तो हम आर्टिकल 368 में प्रिस्क्राइब किया गया प्रोसीजर फॉलो करते हैं। तो दोस्तों इस प्रोसीजर में क्या लिखा गया है कि जो आपका बिल है वो किसी भी हाउस में इंट्रोड्यूस हो सकता है। Constitution amendment bill, it can be introduce in the Lok Sabha और इन दी राज्यसभा। इसको मिनिस्टर भी इंट्रोड्यूस कर सकते हैं और नॉन मिनिस्टर भी इंट्रोड्यूस कर सकते हैं। It can be introduce by any member of parliament. तो ये पब्लिक बिल भी हो सकता है और ये प्राइवेट बिल भी हो सकता है। ठीक है, इसके लिए आपको prior permission of the president नहीं चाहिए होती है। क्लियर बात।
अब बात करते हैं पैसेज की। तो दोस्तों अगर आपका बिल अमेंडमेंट बिल है और वो नॉन फेडरल चेंजेस लेके आने वाला है, नॉन फेडरल चेंजेस मतलब क्या कि सेंटर स्टेट रिलेशन को आपका बिल अफेक्ट नहीं करेगा, तो वो बिल आपको सिर्फ पार्लियामेंट से स्पेशल मेजोरिटी से पास करवाना होगा। दोनों हाउस सेपरेटली स्पेशल मेजोरिटी से बिल पास करेंगे, कोई जॉइंट सिटिंग का प्रोविजन यहाँ पर नहीं है। अगर आपका बिल फेडरल चेंजेस लेके आने वाला है तो वहां पर आपको पार्लियामेंट की स्पेशल मेजोरिटी तो चाहिए ही चाहिए होगी, साथ ही साथ हाफ ऑफ द स्टेट की 28 स्टेट है तो उनमें से 14 की परमिशन सिंपल मेजोरिटी से आपको चाहिए होगी। तो 14 स्टेट लेजिस्लेचर अगर बिल को आप रेटिफाई कर देती हैं तो आपका वो फेडरल चेंज माना जाएगा, ठीक है, और अमेंडमेंट आपका पास हो जाएगी। उसके बाद बिल आपके पास जाएगा प्रेसिडेंट साहब को, और प्रेसिडेंट साहब इस बिल को परमिशन देंगे ही देंगे। दोस्तों कॉन्स्टिट्यूएंट अमेंडमेंट बिल के अलावा जितने भी बिल हैं, money bill, financial bill, ordinary bill, यहाँ पर प्रेसिडेंट साहब के पास कुछ वीटो पावर्स होती हैं। वो बिल को होल्ड कर सकते हैं, वो बिल को रिजेक्ट कर सकते हैं, वो बिल को रिकंसिडरेशन के लिए वापस भेज सकते हैं। लेकिन अगर कॉन्स्टिट्यूशन अमेंडमेंट बिल है तो इस बिल पे परमिशन देनी ही देनी होगी। अब दोस्तों एक चीज और रह गई लास्ट आपको बताने को कि सिंपल मेजोरिटी क्या होती है और स्पेशल मेजोरिटी क्या होती है। दोस्तों सिंपल मेजोरिटी का मतलब है कि those member who are present and voting, उनकी मेजोरिटी। जैसे मान लो अगर राज्यसभा में एक पर्टिकुलर डे पे 200 लोग प्रेजेंट हैं तो 200 लोग अगर वोटिंग कर रहे हैं तो इनकी मेजोरिटी, तो 100 प्लस सीट्स, तो अगर 100 प्लस सीट वोट्स मिल रहे हैं तो बिल आपका सिंपल मेजोरिटी से पास माना जाएगा। अब बात करते हैं स्पेशल मेजोरिटी की। तो जैसे लोकसभा में 545 सीट्स हैं तो स्पेशल मेजोरिटी में आपको मेजोरिटी ऑफ द सीट्स लेनी पड़ेगी, तो 272 प्लस सीट्स की मेजोरिटी लेनी पड़ेगी, क्योंकि मेंबरशिप ऑफ द हाउस कितनी है 545, इनकी मेंबरशिप की मेजोरिटी आपको लेनी पड़ेगी। साथ ही साथ जो मेंबर प्रेजेंट हैं और वोटिंग कर रहे हैं उनकी भी 2/3 मेजोरिटी चाहिए होगी। जैसे मान लो अगर किसी पर्टिकुलर डे पे आपके 510 मेंबर प्रेजेंट हैं तो आपको 340 वोट मिलेंगे, है ना, तो ये आपकी मेजोरिटी आपको चाहिए ही चाहिए, 340 प्लस वोट्स चाहिए ही चाहिए। तो ये आपकी स्पेशल मेजोरिटी और दूसरी आपकी सिंपल मेजोरिटी है, ठीक है दोस्तों। अब आप लोगों के सामने दोस्तों इस लेक्चर के बाद एक बहुत ही सिंपल क्वेश्चन पेश कर रहा हूं। आप लोगों को मुझे बताना है कि इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर क्या होगा। अगर आप लोगों ने ये लेक्चर ध्यान से सुना है तो ये क्वेश्चन आपके लिए बहुत सिंपल रहेगा। Consider the following statement, public bill is introduced in parliament by any member of parliament, ठीक है। Private bill has lesser chance to be approved by the parliament. Which of the statement given above is are correct? आपको कमेंट सेक्शन में जाना है और इस क्वेश्चन का आंसर बताना है। Is it one only, is it two only, is it both one and two, is it neither one nor two? तो दोस्तों ये था हमारा आज का लेक्चर। होप आपको सब कुछ समझ आया होगा, क्लियर हुआ होगा। अगर कोई डाउट है तो दोस्तों हमें कंटेक्ट करिए और हमारे कोर्सेज के बारे में अपने दोस्तों को बताइए, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिए। दोस्तों आपकी हिस्सेदारी हमें मोटिवेट करेगी फर्दर इंप्रूवमेंट के लिए, ठीक है दोस्तों। Thank you very much. जय हिंद, जय भारत।